कल मैं बाहर खड़ा था एक बच्चा आया मुझे बोल रहा है मोटे अंकल नमस्ते मुझे कोई मोटा बोलता है मुझे बहुत गुस्सा आता है तू बता मैं मोटा हूँ अरे नहीं आप तो बहुत फिट हो ऐसा लगता है जैसे अभी अभी 18 साल हुए है आपको हीरो लगते हो हीरो बस पेठ बाहर निकला है आपै चुप ओ जा चुप भाई चल बाहर खेलने चलते हैं हाँ चल पापा बाहर खेलने जाओ क्या खेलने जाओ, चल पढ़ाई कर, पढ़ाई कर, ऐसा करते हैं, पापा का दिमाग खराब कर देते हैं, फिर पापा कहेंगे, जाओ जाओ बाहर खेलने जाओ, मेरा दिमाग खराब कर दिया तुमने, चल चल ऐसा करते हैं, हाँ हाँ, क्या करू, क्या करू, क्या करू, हाँ, चाचा बाहर खेलने जाओं कहा है चाचा आप मेरे चाचा बिट्टू दिमाग मत खराब कर पड़ाई कर पड़ाई कर पापा का दिमाग खराब हो रहा है चल चल और खराब कर दादा जी बाहर खेलने जाओं बिट्टू चुप हो जा नाना जी, बाहर खेलने जाओं, चुप हो जा, अंकल जी, बाहर खेलने जाओं, चुप हो जा, ओ अंकल, मोटे अंकल, बाहर खेलने जाओं, क्या बोला, क्या बोला, क्या बोला, मोटे अंकल बोला, मुझे मोटे अंकल बोला, रुक, मोटा अंकल बोलता है, पापा ने कितना म में बहुत हो रहा हूँ मुझे बहुत मार दिया पापा ने मैं बेहोस हो रहा हूँ हो गया हो गया मैं बहुत हो गया है मेरा बेटा बबलू तू जा बाहर खेलने जा अगर ये बिट्टू बेहोस नहीं होता तो मैं इसको बाहर खेलने भेज देता मैं ठीक हो गया हूँ मैं भी बाहर खेलने जाऊँ अब ठीक हो गया पागल समझता है मुझे अरे भाई साहब क्या हो गया दिन भर परेसान कर देता है भाई साहब एक बात बता दूँ आप कुछ भी कह लो लेकिन आपको बच्चों से बात करने का तमीज नहीं है आपको पता ही नहीं है बच्चों से कैसे बात की जाती है मेरे घर में आकर देखो मैं अपने बच्चों से कितने प्यार से बात करता हूँ हाँ तो तू प्यार से बात करके मेरे बच्चों को सुधार दे आज आते हैं फालतु का ज्यान बाटने हाँ तो ठीक है मैं आज बिट्टु को पढ़ाऊंगा आपको सिखाऊंगा, बच्चों से कैसे प्यार से बात की जाती है, बच्चों को कैसे प्यार से पढ़ाया जाता है आजा बेटा बिट्टू, मैं तुझे पढ़ाऊंगा, आजा बेटा, तु मेरा बेटा भी तो हुआ, अब पड़ोसी हूँ करके क्या हो गया, बेटा तो तु हुआ ही मेरा बेटा आजा, मैं तुझे पढ़ाऊंगा हाँ हाँ, आ गया ये लो, देखा, आ गया मैंने प्यार से बोला आजा बेटा, आजा, आ गया ऐसे बात की जाती है बच्चों से प्यार से हाँ तो अब पढ़ा, मैं भी देखता हूँ कितने प्यार से पढ़ाता है पढ़ा, पढ़ा, पढ़ा तो देख, मैं पढ़ाउंगा देख, देख, सीख, कुछ बेटा, बिट्टू, मैं तुझ से कुछ सवाल पूछूँगा सही, सही, जवाब देना, बेटा बेटा, पूछो, पूछो हाँ तो बेटा सबसे पहले अपने बारे में बताओ अपने बारे में अपने बारे में हाँ ये मेरे हाथ है ये मेरे पैर है और ये मेरी मुंडी है मुंडी देखो घूम जाती है ये ये देखो अरे अपने बारे मैं मतलब जैसे सुबह कब उठते हो अच्छा सुबह कितने बजे उठते हो ऐसे अरे क्या हुआ अरे सुबह मैं उठता नहीं हूँ उठाया जाता हूँ मेरा उठने का बिल्कुल मन करता ही नहीं है मन करता है पूरे दिन सोया रहू लेकिन मुझे मेरे घरवाले उठा देते हैं अरे ये छोड़ A, B, C, D सुना अच्छा A B, D C कहा गया C C, मेरे मुह के अंदर रह गया निकल ही नहीं रहा निकल जा C, निकल जा थोड़ी मिर्च खिलाओ मुझे मिर्च मैं मिर्च खाता हूँ तो फिर शी, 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 शी ऐसे करता हूँ फिर शी, शी निकलता रहता है अरे चुप क्या चुप बच्चों से प्यार से बात करनी चाहिए पढ़ा, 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 पढ़ा रहा तो रहा हूँ बेटा तुने ताज महल का नाम सुना तो होगा ये बता, ताज महल किसने बनाया ताज महल किसने बनाया क्यों, अच्छा नहीं बना क्या अरे चुप कैसा पागल बेटा है तेरा बेटा कुछ अच्छी बाते सीख हम जैसा सोचते हैं, जैसा करते हैं वैसा बन जाते हैं इसलिए अच्छी सोच रखो अच्छे काम करो अच्छा, मतलब मैं जो सोचूंगा और जो करूंगा, वो बन जाऊंगा हाँ, क्यों नहीं बन जाएगा ठीक है, आज के बाद मैं सोचता हूँ मैं राजा हूँ, राजा मैं राजा बन जाऊंगा क्यों नहीं बन जाएगा बेटा, राजा जैसे काम करेगा तो राजा ही तो बनेगा जैसे काम करेगा, वैसा बनेगा भिकारी जैसे काम करेगा, तो भिकारी बनेगा, राजा जैसे काम करेगा, तो ठीक है, मैं राजा जैसे काम करता हूँ, मैं हूँ राजा, और सब लोग मेरे मंत्री है, और ये मेरा दर्बार है, मंत्री, जी महराज, कोई नाचने वाली को पेश करो, महराज, कोई लड़की है ही नहीं, किसको पेश करूँ कोई बात नहीं, तू गाना सुना, राजा को गाना सुनना है जी महराज, जल्दी से जल्दी गाना पेश किया जाए ठीक है महराज, मैं गाना सुनाता हूँ तुम तो ठहरे परदेशी साथ क्या निभाओगे अरे भागो ये पागल कर देगा मुझे अरे भागता कहा है इसको प्यार से पड़ा प्यार से पड़ा इसके हाथ पेर तोड़